नमस्कार दोस्तो आप देख रहे हैं आपका अपना यूटीब चैनल आज फिर मैं आपके सामने आज की वीडियो में हम बात करेंगे कुछ खास उपाई के बारे बारे नमस्कार दोस्तो आज हम आपके दोस्तो जो व्यक्ती प्रति दिन माता लक्षमी को वे भगवान विश् रहता है बलकि नरक से भी आपको मुक्ती मिलती है साथ धन धानने की कभी भी कोई कमी नहीं होती है लिए बहुत ही जबर्दस वीडियो लेकर आए हैं पीपल के सामने बोल देए दो सब्सक्राइब का मंत्र भैंकर मिर्त्यू शनी दोस्त भी होगा तीस सेकेंड़ों में ख को दवाना ना भोले दोस्तों अकर जोतिस सास्तर की बात करें तो जोतिस सास्तर के अनुसार हर व्यक्ति की कुंडली में नो ग्रह होते हैं यह नो ग्रह अपना प्रवाब भी दिखाते हैं जी हां इनी ग्रहों के स्थिती में परिवर्दन के कारण ही व्यक्ति को अच्छे बोल दें ये दो सब्दों का मंत्र भैंकर मिर्त्यू शनी दोस्त भी होगा 30 सेकंडों में खत्म। बरहाल हिंदू धरम सास्त्र के अनुसार सनी देव का चरित्र भी नया अधिकारी के रूप में माना जाता है। अगर सिधे सब्दों में कहें तो सनी देव कर्म और सत्य दोनों चीजों को जीवन में अपनाने की प्रेणा देते हैं। गौर्दलव है यदि आप सनी देव को किसी दूसरे तरीके से प्रसंद करना चाहते हैं तो इसके लिए भी सास्त्रों में कई उपाय बताई गए हैं। वैसे भी सनी देव को प्रसंद करने से आपको जीवन यूहीं सफल हो जाता है। बतादे यदि आप सनी देव को प्रसंद करना चाहते हैं तीपल की पेड के नीचे एक दीपक जलाएं और दोनों हातों से पीपल की पेड को इसमान चाторog करना चाहें तो हम श्यम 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 करते हैं। के पूजा करते समय ओर झीपक जलाते 받고 करते समय इस मंत्र का जाब करते रहना चाहिए आप की साधे साथ के साथ यह आपकी सभी मनूंका मना कुरी हो प्लाइशानी अवर दूर हो जाएग इसके साथ ही जदी आपकी कोई विशेश मनुकामना है तो उसके लिए मैं को बता रहा हूं अगर आपकी कोई विशेश मनुकामना है तो शनिवार के दिन सबसे पहले आप एक धागा लेना है दोस्तों आपको लाल रंग का धागा लेना है तो लाल रंग का धागा लेने के बाद उ वे कटा फटा या बेकार नहीं होना चाहिए, यदि वे खराब होगा तो आपके लिए कार्रे नहीं करेगा, तो इस चीज का आपको विशेश ध्यान रखना है, एक आम का पत्ता ले, अब इस आम के पत्ते को पानी से, साफ पानी से धो करके साफ कर ले, उसके बाद जो इसमे पत्ते तता धागे को जल में परवाहिद कर दे, दोस्तों जल का ध्यान रखना है कि आपको बैता हुआ जल ही लेना है, यानि कि बैते हुआ जल में ही आपको परवाहिद करना है, आपकी मनो कामना जल्दी पूरी हो जाएगी, आपकी मनो कामना और भी जल्दी पूरी हो, इसके लिए मैं आपको एक और उपए बता रहा हूं दोस्तों कमेंट बॉक्स में जय शनी देव या फिर जय बजरक बली आवशे रिखें आपकी मनुकामना जल्दी पूरी हो जाए इसलिए एक और उपए आपको बता रहे हैं दोस्तों यह उपए बहुत ही आसान है दोस्तो सनी देव की किरपाया या फिर उनकी कुद्रिश्टी प्राप्त होती है अगर आपको बताओं अगर आप सनी के प्रकौप से बचना चाहते हैं तो आपको प्रति दिन हन्मान चाली सकाव पाठ करना चाहिए आप सुबह के साथ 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 साम के समय भी अपनी पूजा के दो प्रतम होई जाती है साथ ही साथ सनी देव की किरपा भी मिलती है हन्मान चाली सकाव पाठ परति दिन करने से या फिर मंगलवार या सनीवार के दिन करने से सनी देव के साथ साथ हन्मान जी की वी विशेश किरपा प्रापत होती है और हन्मान जी भी आपके मनो कामना को दीपक में डाल देने के बाद आपको हनुमान जी के मंदर में जाना है और हनुमान जी के मंदर में जाने के बाद आप चमेली के तेल का दीपक जलाएं और हनुमान जी का दर्शन भी करें जब हनुमान जी के सामने आप हाद जोड़ करके उनसे खड़े होंगे तो आप उनसे अपनी मनोकामना भी जुरूर मांगे इससे दोस्तों उनकी किरपा यानि कि हनुमान जी किरपा आपको मिलनी सुरू हो जाती है और आपकी सभी मनोकामना पूर्ण हो जाती है आपकी कोई ऐसी मनोकामना है जो आपको बहुत समय से पूरी नहीं हो रही है तो उसको पूरा करने के लिए आप यह उपाय कर सकते हैं यह उपाय आप शनीवार को भी कर सकते हैं और मंगलवार के दिन भी आप इसे कर सकते हैं इससे वे उपाय भी पूरी हो जाती हैं जिनको क करें इससे आपकी मनुकामना जरूर पूरी हो जाएगी इस उपाय को अपनाते वक्त आपको बिसे ध्यान रखना चाहिए इसमें आपको चमेली का तेल ही प्रयोग करना है तो आप इस उपाय की विवस्ता आज ही करें दोस्तों अगर आप सनीदेव के प्रकौफ से बचना च देता है इसलिए सनीवार के दिन पीपल के पेड़ पर शनीदेव को तेल चड़ाया जाता है पीपल के सामने बोल दे ये दो सब्दों का मंत्र भैंकर मृत्यू शनीदोस भी होगा तीस सेकंडों में खत्म और तेल आप चड़ाते हैं या पर तेल का दीपक जलाते हैं तो आपको एक और चीज करनी चाहिए जब भी आप तेल का दीपक जलाएं तो उसमें आपको काली वस्तुव जैसे की काले तिल उसमें काली उडद आदी डाल दे थोड़े से काले तिल दीपक में डाल कर जलाएं तो यह भी पाया जाता है कि सनीदेव बहुत ही जल्दी प्रसं है तो उससे आपको और भी ज्यादा फाइदा मिलता है इसके साथ ही दान करने के साथ आप रूद्राक्स के बारे में भी आपने जरूर सुना होगा अगर आपने सुना है तो आप जानते होंगे कि रूद्राक्स का उपाई भी आपको बहुत ही जल्दी फल परदान करता है इसके लिए आपको क्या करना है इसके लिए अगर आपको चार मुखी पांच मुखी छे मुखी साथ मुखी इन चारों में से कोई भी रूद्राच मिल जाए या चार पांच छे या साथ मुखी में से कोई भी एकर आपको मिल जाता है तो आप इसे सुद्ध करने के बाद आप को इसेिसे इस्तेमाल करना है इसे सुद कैसे करना है जान लेते हैं इसको शुद करने के लिए आपको अगरवति नहीं के सामने के नहीं सोबीकर उसन इसमें एक लाल धागे को पिरो करके इसे आपको धारन कर लेना है, इसे अपने गले में पहनना चाहिए, इस बाद का बशेत ध्यान लगें कि जो लाल धागा आप इसमें डाल रहे हैं, यानि कि जो पिरो रहे हैं, वह लाल धागा सूथ का होना चाहिए, यानि कि थोड़ा मो जिससे कि आपको को बुरा ना कर सके, उसलिए आप संुन्रकान का पाठ अथा स्वर्ट्ञ. तो आपको सुन्दर कान का पाट अवश्य करना चाहिए शनी देव का अविशेक करते हैं अविशेक मतलब शनी देव को जल चड़ाते हैं इससे भी आपको उनकी बहुत फिर्पा प्राप्त होती है जब भी हम किसी देवता को पानी चड़ाते हैं तो उसे अविशेक बोला जाता है अगर आप सनी देव का अविशेक करते हैं तो आप सिर्फ तेल से करते हैं लेकिन अगर आप तेल के साथ ही सरसों के तेल के साथ ही उसमें कुछ चीज़े डाल दें तो बहुत ही चमतकारी फायदा बन जाता है अगली बार जब भी आप शनीवार के दिन सनीदेव का विशेक तेल से करें तो उसमें थोड़े से काले तिल डालना ना भूलें इससे आपको बहुत ही जल्दी फायदा मिलता है इसके अलावा दोस्तों आपको बता दें कि काले गोडे की नाल का छला आपको कहीं से मिल जाए तो आप काले गोडे की नाल का छला शुद्धी करन करने के बाद उसको गंगाजल से दो लें और सनीवार से एक दिन पहले ही अपने पास लेकर के आएं और वहां उसे धो करके अपने मंदिर में स्तापित कर दें और सनीवार के दिन सुबह 11 वजे से पहले पहले आप इसे अपनी उंगली में धारन कर लें आपको यह अपनी मद्यमा उंगली में यानि की बीच वाली उंगली में मिडल फिंगर में धारन करना है तो आपको अगर सनीव का सनीवार के दिन मिल जाए तो आप सको धारन करना ना भोले अगर आप गरीब गरीब हैं और आप साते हैं कि आप अमीर बन जाए तो इसलिए दोस्तों आप गरीवों को काला कंबल जुरूर दान करें इससे आपको शनी देवी क्रपा जुरूर प्राफ्थ होगी और सनी देव आपका उद्धार करेंगे और जो भी आपकी साड़े साथ यह डहिया सनी के दूस्प्रवाव या उनकी कु अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो आप हमारे इस वीडियो को जुरूर लाइक करें और शेयर करें दोस्तों आज की वीडियो में किवल इतना ही कल फिर आपसे मुलाकात होगी एक और नई वीडियो के साथ तब तक लिए देमेजाता धन्यवाद कमेंट में ल इतना ना गर नग्म नगद लाईकात बात करें वीडियो में